नमस्कार, आप सुन रहे हैं the Bollywood radio और मैं हूं आपके साथ आकाश। दोस्तों, आज किस्सा rajesh khanna का और बात उनके शुरुआती दिनों की, बहुत शुरुआती दिनों की। हम बात दरअसल काका के बचपन की करेंगे। 2 सरस्वती सदन, ठाकुरद्वार, नाका, गिरगाम, बंबई। ये बंबई में जतिन के घर का पता था। जतिन यानी कि rajesh khanna. दक्षिण बंबई के गिरगाम का नाम संस्कृत के शब्दों गिरी यानी कि पहाड़ और ग्राम यानी कि गांव से मिलकर बना था, क्योंकि ये वहां के मशहूर मालाबार हिल्स के करीब बसा हुआ है। गिरगाम का ठाकुरद्वार एक भीड़भाड़ वाला इलाका था जहां ज्यादातर मध्यम वर्ग के मराठी और गुजराती लोग रहते थे। जतिन के बचपन के इन सालों में बंबई एक मेट्रोपॉलिटन के रूप में अपनी पहचान को मजबूत करने लगा था। समंदर और बंदरगाहों वाला बंबई अब ऊंची इमारतों, बेशुमार मिलों, नए नए रोजगारों और ख्वाबों वाला नया बंबई बनने लगा था। शायद यही वजह थी कि देश भर से लोग बेहतर जिंदगी की तलाश में अपने छोटे शहर और गांव को छोड़कर बंबई में आकर बसने लगे थे। इस बात को लेकर स्थानीय मराठी लोगों में असंतोष की शुरुआत भी होने लगी थी। उन्हें अच्छा नहीं लगता था कि बाहर से लोग आकर यहां बस रहे हैं। मन में असुरक्षा की ये भावना जन्म लेने लगी थी कि उनके अधिकारों को बाहर के लोगों के साथ बांटा जा रहा है। बाद के दिनों में इस सियासत का हिस्सा भी बनी। सरस्वती निवास के कुछ पुराने निवासियों को आज तक याद है कि किस तरह नन्हा जतिन उनसे मराठी में बात करने का आग्रह करता था, ताकि वो भी उनकी भाषा को सीखकर उनके सामाजिक परिवेश का हिस्सा बन सके। एक विशुद्ध पंजाबी परिवार में जन्मे जतिन को शायद बचपन से यह एहसास था कि उसे इस नए शहर को अपनाना है। देश की आज़ादी के बाद पहले दशक में बंबई की फिल्म इंडस्ट्री भी तेजी से आगे बढ़ रही थी और इसकी वजह सरकार और निजी फाइनेंसर्स की तरफ से आने वाले फंड भी थे। 1950 के दशक में हिंदी सिनेमा के सुनहरे दौर की शुरुआत हो चुकी थी। इस दौर में अशोक कुमार, दिलीप कुमार, राज कपूर, गुरुदत्त, महबूब खान, बिमल रॉय, BR Chopra और आनंद भाइयों चेतन आनंद, देवानंद जैसे शख्सियतें अपने हर कदम के साथ भारतीय सिनेमा की नींव को मजबूत कर रही थीं। उन्हीं दिनों जतिन का बचपन बंबई के बेहद मशहूर ऐतिहासिक रॉयल ओपेरा हाउस के करीब गुजरा। उस जमाने में रॉयल ओपेरा हाउस में बड़ी बड़ी फिल्मों के प्रीमियर और मशहूर नाटकों का मंचन हुआ करता था।
सरस्वती सदन के कोने वाले दो बेडरूम के जिस फ्लैट में खन्ना परिवार रहता था, उस फ्लैट की बालकनी जगन्नाथ मार्ग पर खुलती थी। यही रास्ता चीड़ा बाजार से होते हुए रॉयल ओपेरा हाउस तक जाता था। जो लोग हमारे जो श्रोता बंबई में रहते हैं वो इस भूगोल से वाकिफ होंगे। अपने मामा के साथ जतिन अक्सर इस रास्ते से होते हुए ओपेरा हाउस के विशाल कंपाउंड में पहुंच जाता था। कंपाउंड की दीवार पर लाइन से उन फिल्मों के बड़े बड़े पोस्टर हुआ करते थे जो यहाँ दिखाई जाती थीं। इन रंगीन पोस्टर्स को देखना जतिन को बहुत अच्छा लगता था। ये उसके बचपन के सपनों की तरह ही रंगीन थे। जतिन अपने पिता चुन्नीलाल खन्ना और मां लीलावती खन्ना की इकलौती संतान था। मां लीलावती के बेशुमार प्यार के साए में उसकी परवरिश किसी राजकुमार की तरह हो रही थी। जतिन उन्हें चाई जी कहकर पुकारता था, जो पंजाबी में किसी बड़ी उम्र की महिला के लिए आदर सूचक संबोधन है। चाई जी। ये बात अजीब लग सकती है कि जतिन उन्हें मां कहकर क्यों नहीं पुकारता था। असल में चुन्नीलाल और लीलावती खन्ना जतिन के असली माता पिता नहीं थे। पिछले Podcast में हम आपको ये कहानी सुना भी चुके हैं। चुन्नीलाल खन्ना दरअसल जतिन के पिता के बड़े भाई थे, यानी रिश्ते में वो जतिन के ताऊ लगते थे। बचपन में ही चुन्नीलाल और उनकी पत्नी लीलावती ने जतिन को गोद ले लिया था और अपने साथ बंबई ले आए थे। rajesh khanna की जिंदगी के इस हिस्से के बारे में ज़्यादा लिखा नहीं गया है, क्योंकि rajesh khanna इसे लेकर बेहद संवेदनशील थे और आमतौर पर इस बारे में किसी से बात नहीं करते थे। उनके जीवन के इस पहलू के बारे में जानकारी जुटाना बहुत अहम है, लेकिन ये जानकारी कैसे हासिल की जाए इस बारे में जानने के लिए तमाम लेखकों ने, पत्रकारों ने, फिल्म के जो पत्रकार हैं उन्होंने बड़ी मेहनत की और कई कड़ियों को जोड़ने की कोशिश की। और जब ये कड़ियां जुड़ी तो अंत में कई चौंकाने वाली बातों के साथ साथ ये सच भी सामने आया कि माता पिता से जुड़े इस राज ने कहीं ना कहीं जतिन के मानस पर गहरा असर डाला था। जतिन का दाखिला गिरगाम के प्रतिष्ठित school Saint Sebastian Goan high school में करा दिया गया। उस जमाने में गिरगाम के उच्च मध्यम वर्ग में ये स्कूल बेहद मशहूर हुआ करता था। क्लास में उसकी दोस्ती रवि कपूर नाम के एक लड़के से हुई, जो आगे चलकर फिल्म इंडस्ट्री में जितेंद्र के नाम से जाने गए। Saint Sebastian Goan high school के करीब रहने वाले अनिल बाबूराव चारी को वो पुराने दिन याद हैं। अपने इंटरव्यू में चारी ने पुरानी यादों को बांटते हुए कई बार ये जिक्र किया कि स्कूल की छुट्टी के बाद जतिन और रवि दोनों भागते हुए स्कूल से बाहर आते थे और स्कूल के बाहर लगे ठेले से आइसक्रीम, चिक्की और गोला खरीदते, ठीक वैसे ही जैसे हम बच्चे करते हैं। जतिन चूंकि घर का लाडला था, उसकी हर मांग को पूरा किया जाता।
उम्र के इस नाजुक मोड़ पर जतिन को लगने लगा था कि उसकी फरमाइशें हर हालत में पूरी होती हैं और इसने उसे ज़िद्दी भी बना दिया। वो ये चाहता था कि घर और स्कूल में सब बस उसी पर ध्यान दें। सालों बाद जतिन के घर के स्टाफ का हिस्सा रहे प्रशांत कुमार रॉय एक इंटरव्यू में बताते हैं कि चाई जी हमें अक्सर उनके बचपन के किस्से सुनाती थी। वो हंसते हुए कहती थी कि ये तो बचपन से ही राजा जैसा है। जब स्कूल से लौटता था तो कहता था कि चाई जी को नीचे गेट पर बुलाओ, वो मेरा बस्ता उठाएंगी तभी मैं घर में जाऊंगा। बिल्डिंग में लिफ्ट नहीं थी, सीढ़ियां उतरकर चाई जी दौड़ी दौड़ी आती थीं। वो भी जिद करते थे, जो भी जिद चाई जी उसे पूरा करती। वो मुस्कुराते हुए बताते थे कि जतिन बहुत रोता था, अपने मन का ना हो तो रोना शुरू कर देता था। बेशुमार लाड प्यार की वजह से छोटी उम्र में जतिन की जिद बढ़ने लगी थी, लेकिन बचपन की ही एक घटना ने उसके मन पर बहुत गहरा असर डाल दिया। जतिन के करीब रहे एक शख्स ने उनके बचपन का ये किस्सा बयां करते हुए बताया कि वो अपनी पूरी जिंदगी इस वाक्य को कभी नहीं भूले। जतिन की उम्र उस वक्त करीब 12 साल की थी। उनके पिता एक कॉन्ट्रैक्टर थे जो रेलवे को कॉटन सप्लाई किया करते थे। उनके दफ्तर के बाहर कुछ साल पहले तक भी एक बोर्ड लगा था जिस पर लिखा था Chunni Lal Khanna and company, government contractor. Jatin उस रोज स्कूल से आने के बाद अपने पिता के ऑफिस पहुंच गया और पिता किसी मीटिंग में गए थे। उनके कैबिन के अंदर जाते ही जतिन कूदकर अपने पिता की कुर्सी पर बैठ गया और कॉमिक्स पढ़ने लगा। ठीक उसी वक्त उनके मामा के के तलवार कैबिन के अंदर दाखिल हुए। तलवार जतिन के पिता के साथ काम करते थे। जतिन को अपने पिता की कुर्सी पर इस तरह बैठे देखकर पता नहीं क्यों उन्हें गुस्सा आ गया और उन्होंने ऊंची आवाज में जतिन से पूछा, काका तुम इस कुर्सी पर कैसे बैठ गए? जतिन घबरा गया। मामा का गुस्सा और सवाल दोनों उसकी समझ में नहीं आया। मामा आगे बोले, पहले इस लायक बनो कि किसी दूसरे की कुर्सी पर बैठ सको, चलो उठो यहां से। उनके गुस्से को देखकर जतिन डर गया और फौरन अपने पिता की कुर्सी से उतरकर खड़ा हो गया। उसकी आंखों में आंसू भर आए और उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि उसकी गलती क्या है। कुछ ही मिनट में वो तेजी से वहां से निकला और सीधा चाई जी के पास पहुंच गया। उन्हें देखते ही फूट फूट कर रोने लगा। छोटी सी उम्र में जतिन को मामा के शब्दों का मतलब समझ में नहीं आया, मगर उसे बुरा बहुत लगा। सालों बाद इसी घटना को याद करते हुए rajesh khanna ने अपने एक इंटरव्यू में कहा कि मामा की डांट से पहले उनसे किसी ने ऐसे बात नहीं की थी। उन्हें अपने घर में न सुनने की तो आदत बिल्कुल नहीं थी। बहुत बाद में घर लौटकर वो बेहद तिलमिलाए हुए थे। मामा की बात उन्हें बहुत चुभी थी।
पत्रकार भावना सोमाया को दिए इंटरव्यू में rajesh khanna ने कहा है कि उस दिन के किस्से को याद करते हुए, घर वापस लौटकर मैंने अपनी मां से पूछा, डिजर्विंग का मतलब क्या होता है? ऐसा क्यों है कि एक बेटा अपने पिता की कुर्सी पर नहीं बैठ सकता? जतिन के इस मासूम सवाल के जवाब में लीलावती खन्ना ने जो कहा वो जतिन के जहन में हमेशा के लिए दर्ज हो गया। ये उसकी जिंदगी का पहला अहम सबक था। चाई जी ने उसे उसके पिता के संघर्ष की दास्तां सुनाई। चुन्नीलाल खन्ना ने ठाकुरद्वार की एक चौल में रहकर बंबई में अपनी जद्दोजहद शुरू की थी। अपनी कड़ी मेहनत के बाद वो एक मामूली सुपरवाइजर से रेलवे कॉन्ट्रैक्टर बने थे। आगे चलकर उन्होंने अपने बिजनेस की नींव डाली। दिन रात मेहनत करते हुए संघर्ष में कितने साल कैसे बीत गए पता ही नहीं चला। कहानी सुनाते हुए आखिर में चाई जी जतिन से बोली, तुम्हारे मामा ने आज जो तुम्हें लायक बनने की जो बात कही है उसका मतलब ये था कि जिस तरह वो मेहनत करके उस कुर्सी तक पहुंचे हैं, तुम्हें भी जिंदगी में वैसी मेहनत करनी होगी, लायक बनना होगा। ऐसी मुश्किलों से पूरी तरह अनजान अपने पिता के संघर्ष की कहानी उस दिन जतिन ने बड़े ध्यान से सुनी। अंत में चाई जी ने उससे कहा, अगर तुम अपने बुरे वक्त में भगवान को नहीं भूलते तो भगवान भी तुम्हें नहीं भूलता। जिस सरलता से मां ने समझाया था, जतिन की समझ में ये बात आ गई कि जो भी चाहिए उसके लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, लायक बनना पड़ेगा। बचपन के इस सबक को जतिन पूरी जिंदगी नहीं भूला। जतिन के एक करीबी दोस्त बताते हैं कि वो इस वाक्य का जिक्र अक्सर करता था। उसके छोटे से मन में ये बात घर कर गई। उस दिन के बाद वो कभी किसी दूसरे की कुर्सी पर नहीं बैठा। अब उसे कुर्सी पर बैठने के लायक बनना था। साल बीतते रहे। जतिन अब बचपन से टीनेज में कदम रख चुका था। उम्र बढ़ने के साथ साथ नई उम्मीदें और ख्वाहिशें भी पंख फैला रही थीं। इस उम्र में जतिन को पहले प्यार का एहसास भी छूकर गुजर गया। उस लड़की का नाम सुरेखा था। सुरेखा उसी बिल्डिंग में रहती थी और वो उम्र में जतिन से बड़ी थी। ये 50 के दशक की शुरुआत की बात है। सालों बाद लेखक बनी रूबेन को अपने इस पहले प्यार के बारे में बात करते हुए rajesh khanna ने कहा, मेरी उम्र 11 या 12 साल की रही होगी और वो 16-17 साल से ज़्यादा की नहीं थी। उस दिन जतिन अपनी बिल्डिंग के कंपाउंड में तेज रफ्तार से साइकिल चला रहा था। ये साइकिल उसकी पहली गाड़ी थी जो उसे बहुत जिद के बाद मिली थी।
उसे मालूम था कि अपनी जिद कैसे पूरी करवानी है। उसके माता पिता उसे ना नहीं कह सकते थे, वो उसकी हर बात मानते थे। साइकिल पर बैठा वो अपने बिल्डिंग कंपाउंड में चक्कर लगा रहा था। अचानक उसका बैलेंस बिगड़ा और वो साइकिल समेत फर्श पर औंधे मुंह गिर पड़ा। सब कुछ इतनी तेजी से हुआ कि वो समझ ही नहीं पाया। ध्यान दिया तो देखा कि उसका घुटना छिल गया था और उसमें से खून बह रहा था। खून देखकर वो डर गया। दर्द से आंखों में आंसू आ गए। ठीक उसी पर बिल्डिंग में रहने वाली एक लड़की भागकर उसके पास आई। उसके हाथ में एंटीसेप्टिक की बोतल और रुई थी। उसी पल उसे याद आया कि ये तो वही लड़की सुरेखा है जो अक्सर उसे साइकिल चलाते और खेलते हुए देखती थी। उसने अपनी शर्ट की आस्तीन से फौरन आंसू पोंछे। भला एक लड़की के सामने वो कैसे रो सकता था। मुझे लगता है यही वो पल था जब मुझे पहली बार प्यार हो गया। मुझे याद है कि उसने एक पुरानी साड़ी को फाड़ कर मेरे घुटने पर पट्टी बांधी। ऐसा करते हुए उसका चेहरा मेरे चेहरे के बेहद करीब आ गया था। इससे पहले कि मैं कुछ सोच पाता उसने मुझे किस कर लिया। मेरी आंखों के आगे अंधेरा छा गया। सालों बाद उस दिन को याद करते हुए एक इंटरव्यू में rajesh khanna ने जिक्र किया था। उस शाम घर लौटकर वो चाई जी से नजरें चुराता रहा। अपनी साइकिल घर के अंदर छोड़कर वो फौरन छत पर पहुंच गया। वहां अकेले बैठकर उसने अपनी आंखें बंद की और अपने ख्यालों में वापस जैसे उन्हीं लम्हों में पहुंच गया। मनी मन में वो उस पूरे सीन की बार बार कल्पना करता रहा। ये एक अजीब सा एहसास था। इस एहसास में मिठास भी थी और आत्मग्लानि भी। वो समझ नहीं पा रहा था कि वो जो महसूस कर रहा है वो सही है या गलत। शायद हवाओं में पहले प्यार का एहसास मचल रहा था। उस लड़की की बड़ी बड़ी खूबसूरत कत्थई आंखें थीं जो मुझे देखते ही चमक उठती थीं। जतिन और सुरेखा की आंखों की गुस्ताखियां अब शुरू हो चुकी थीं। सुरेखा जब भी जतिन को दोस्तों के साथ खेलते देखती तो वहीं आ जाती। वो अब साथ में फिल्में देखने भी जाने लगे थे। एक दोपहर उसने किसी तरह दोस्तों को साथ लेकर पास के थिएटर में मैटिनी शो देखने का प्लान बना लिया। सिनेमा हॉल के अंदर में हम साथ साथ बैठे हुए थे जब उसने मेरा हाथ अपने हाथों में ले लिया। उन पलों को याद करते हुए rajesh khanna ने मुस्कुराते हुए एक इंटरव्यू में कहा। दोनों की मुलाकातें बढ़ रही थीं, मगर इस दोस्ती ने जतिन को हैरान कर दिया था। दिल में अजीब सी कंफ्यूजन थी। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि ये उसे क्या हो रहा है। बस सुरेखा से मिलना, उसे देखना अच्छा लगता था।
अपने स्कूल, अपने दोस्तों, अपने परिवार, अपने खुशी, अपने गम, हर बात सुरेखा को बताना अब ज़रूरी सा लगने लगा था। हर रोज़ स्कूल से वापस आने के बाद वो किताबों से भरा बस्ता अपने घर में पटकता और भागकर सुरेखा से मिलने पहुंच जाता। स्कूल में उस दिन क्या घटा सब कुछ सुरेखा को बताना था। उस दिन भी स्कूल में दोस्तों के साथ हुई बातों के बारे में वो फौरन सुरेखा को बताना चाहता था। बस्ता अपने कमरे की मेज़ पर फेंक कर वो सुरेखा की तरफ, घर की तरफ दौड़ पड़ा। हाँफता हुआ वो सुरेखा के दरवाजे पर जाकर रुका। दरवाजे पर बड़ा सा ताला लटक रहा था। हैरान हो गया, इस ताले का मतलब उसकी समझ में नहीं आया। हाँफते हाँफते उसने पास बैठी एक औरत से पूछा कि सुरेखा कहाँ है? जो जवाब मिला उसे, उसके लिए वो बिल्कुल तैयार नहीं था। जब सुरेखा 18 साल की थी तो उसके घर वाले उसे उसके गांव ले गए जहां उसकी शादी हो गई। सुरेखा कभी वापस नहीं आई। मैं जैसे गम के गहरे समंदर में डूब गया। बचपन के उस प्यार को सालों बाद याद करते हुए मानो rajesh khanna उन पलों के दर्द को महसूस कर रहे थे। सुरेखा के जाने के बाद और इस बात को सुनकर उस रोज उसकी आंखों में आंसू भर आए। उसकी उम्र में ये किसी हादसे से कम नहीं था। उसने कुछ खो दिया था, लेकिन क्या? उस समय ये एहसास वो किसी के साथ बांट नहीं सका। क्या वो फिर प्यार कर पाएगा? वो जिसे भी प्यार करेगा कहीं वो उसे फिर छोड़कर चला तो नहीं जाएगा? आज तक मैं उसे और अपने दिल पर उसके असर को भूल नहीं पाया। क्या अपनों को खो देने का डर उसके दिल में अपनी गहरी जड़ें जमाने लगा था? कम उम्र का प्यार ऐसा ही होता है। सुनते रहिए the Bollywood radio, सुनता है सारा इंडिया।